नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। तो जैसे कि रक्षाबंधन का पर्व आने ही वाला है तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि रक्षाबंधन पूजा की थाली आप कैसे तैयार करेंगे। तो देखिए, थाली आप डेकोरेटिव भी ले सकते हैं, पीतल की, तांबे की, सोने चांदी जैसी भी सामर्थ्य हो आप वैसी थाली ले लें। उसके बीच में आप स्वास्तिक बना लें, चाहे ऐसे डेकोरेशन कर लें या फिर आप चंदन से या रोली से स्वास्तिक अवश्य बना लें। थाली को खाली नहीं छोड़ना चाहिए। उसके बाद में उसमें थोड़ा सा अक्षत आप डाल लें। अब देखिए, थाली के अंदर आप या तो कोई भी मखमल का या फिर कोई भी आप वस्त्र लगा सकते हैं या फिर इस तरीके से पेपर भी लगा करके डेकोरेट कर सकते हैं। तो सर्वप्रथम किया जाता है थाली का पूजन। जैसे कि मैंने पहले देखिए स्वास्तिक बनाया है, चाहे तो आप रोली से चंदन से भी बना सकते हैं और उसके बाद में थोड़े अक्षत अर्पित किए हैं और फिर टीका लगा दिया है। रोली से आप टीका लगा दें। तो रक्षाबंधन की थाली में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है एक श्रीफल। ये जो होता है, इसके ऊपर देखिए आप कलावा बांध दीजिए, कुछ पुष्प लगा दीजिए, अक्षत अर्पित कर दीजिए और इसको तिलक कर दीजिए। तो ये है जटा वाला पानी वाला नारियल हमें भाई को भेंट करना होता है। ध्यान रखिए, सूखा नारियल इस पूजा में नहीं रखा जाता है, सुख समृद्धि का प्रतीक माना जाता है और इसको टीका लगा करके ही भाई को दोनों हाथों से हमें समर्पित करना होता है। इससे भाई के घर में सुख समृद्धि आती है, क्योंकि ये श्रीफल माना जाता है, लक्ष्मी माता का स्वरूप माना जाता है। और उसके बाद में देखिए, जल का छींटा देने के लिए एक आप तांबे के या पीतल के छोटे से लोटे में आप जल अवश्य रखें, थोड़ा सा गंगा जल आप इसमें मिक्स कर लीजिए। और छींटा देने के लिए दूर्वा, दूर्वा बहुत ही ज़्यादा पवित्र घास मानी जाती है, गणेश भगवान को भी अर्पित की जाती है, दूब घास बोलते हैं जिसको, दुर्वा भी बोलते हैं। वो आप इस तरीके से रख लें। और जो भी फूल आपको मिल जाते हैं, लाल, पीले, गुलाब के, गेंदे के, जो भी फूल मिल जाएं, दो चार आप पूजा में वो रख लें। तिलक करने के लिए हल्दी और यहाँ पर हम रोली रखेंगे। और इसी के साथ में रक्षाबंधन पर भाई को स्वर्ण तिलक भी किया जाता है। देखिए, अगर आप बना सकते हैं तो एक छोटी सी चांदी की कटोरी में थोड़ा सा केसर और हल्दी को मिला करके घोल लें। तो इसमें चांदी की कटोरी में ही ये बनाया जाता है, तभी ये स्वर्ण कलश कहलाया जाता है। इसका प्रयोग माता लक्ष्मी के पूजन में भी किया जाता है। यदि भाई का तिलक इस स्वर्ण तिलक से किया जाता है तो बहुत ही ज़्यादा शुभ रहता है, इसे सोने के समान ही माना जाता है। तो देखिए, इस प्रकार से स्वर्ण तिलक हो सके तो आप रख लें। और उसके बाद में एक हमें धूप दीप की आवश्यकता होती है। दीपक आप घी का ही बनाएं। अब देखिए, जब रक्षाबंधन वाले दिन आप जब आप भगवान जी को राखी बांधेंगे ना, तो उनके लिए आप थाली तो यही रखेंगे, लेकिन उनके सामने आप दूसरा दीपक आप प्रज्वलित करेंगे। ऐसा नहीं है कि जो भगवान की आरती जैसे आप करेंगे उसी से आप भाई की भी आरती करेंगे। उस दीपक को तो वहीं छोड़ देंगे भगवान जी के पास में। और ये भाई के लिए अलग से दीपक हमने रखा है। और जितने भी भाई आपके हों, भाभियाँ हों, भतीजी हों, सभी के हम राखियाँ इस प्रकार से थाली में रख लेंगे, तरह तरह की राखियाँ। तो देखिए, लुम्बा राखी भी आती है भाभियों के लिए, और झूमर जैसी भी होती है, बच्चों की राखियाँ तरह तरह की सभी राखियाँ हम थाली में इस प्रकार से रख लेते हैं। और पूजा की कुछ राखियाँ भी आती हैं, जैसे कि सोन मांडते हैं उसके लिए ये देखिए ये पूजा की राखी कहलाती है, बहुत ही छोटी छोटी सी होती हैं। आप चाहें तो डोरा भी ले सकते हैं इस पूजा के लिए, नहीं है तो आप कलावा का भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए कहीं कहीं पर राखियाँ नहीं मिल पाती हैं तो आप इस तरीके से रक्षा सूत्र भी आप बांध सकते हैं आप भाई को। आ, लेकिन जब आप राखी बांधते हैं ना तो राखी के साथ साथ में रक्षा सूत्र भाई बहन एक दूसरे को अवश्य रूप से बांधें। उसके बाद में जो भी आपने घर में मीठा बनाया हो, देखिए जब आप अपने हाथों से अपने भाई को मिठाई बना करके तैयार करके उसे खिलाती हैं तो उसका आनंद ही कुछ और होता है। आप कोई भी उसकी पसंद की मिठाई बना सकती हैं या मार्केट से भी ले जा सकते हैं, जो भी उनको पसंद हो। अगर आपके भाई पान खाते हैं तो पूजा में मुख शुद्धिकरण के लिए मीठा पान उसे अवश्य रखें, नहीं तो इसकी जगह पर लौंग और इलायची भी और मिश्री भी रखी जा सकती है। भाई का जब मीठा खिलाने के बाद में जल अवश्य रूप से एक घूंट पिलाना चाहिए, तो किसी भी आप ग्लास में, किसी भी पात्र में थोड़ा सा जल अवश्य रख लें थाली में इस तरीके से। इस सभी सामग्री के साथ में हम थोड़े से अक्षत रख लेंगे और साथ में लौंग इलायची भी रख लेंगे यदि आपने पान नहीं रखा है। अब यहाँ पे साइड में सिर पर रखने के लिए भाई के लिए आप रुमाल रख सकते हैं, रुमाल नहीं मिल, मिलता है तो आप कलावा भी सिर पे रख सकते हैं। और दीपक की जो लौर है जहाँ पर आप देख सकते हैं वो ऊपर की ओर होनी चाहिए, यानी कि हमें गोल बाती का ही दीपक बनाना चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार से रक्षाबंधन की थाली परंपरागत तरीके से सजाई जाती है। ये सारी चीज़ें अवश्य रूप से हमें एक थाली में रखनी चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत ही ज्ञानवर्धक लगा होगा। वीडियो यदि थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हरे कृष्ण राधे राधे अवश्य लिखें। दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्ण राधे राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता दी।